किसान भाइयों नमस्कार। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं safed chandan ki kheti के बारे में कि किसान भाई इसकी खेती किस तरीके से कर सकते हैं, इसमें क्या क्या समस्या देखने को मिलती है, साथ ही इसकी फार्मिंग कर से आप करके आप कितना मुनाफा ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो सर पहले तो आपका वेलकम है हमारे चैनल पर, और जो किसान भाई आपको देख रहे हैं थोड़ा सा आप उन्हें अपना परिचय दीजिए।
Thank you, नमस्ते। हेलो किसान भाइयों, मैं नीलेश पटेल लुणावाड़ा से हूँ और चंदन की खेती कर रहा
जी तो सर आप हमें ये बताइए कि अक्सर किसान भाई बागवानी करते हैं या फिर वेजिटेबल्स की फार्मिंग करते हैं, तो आपके दिमाग में कैसे आया कि हम चंदन की फार्मिंग करें?
हूँ। मैंने मेरे एक रिलेटिव में देखा था, वो लोग डॉक्टर है और उन्होंने चंदन की खेती माने चंदन का एक बगीचा बना के रखा था।
ओके।
तो उनको देख के मेरे को इंस्पिरेशन मिला कि अगर ये डॉक्टर चंदन का खेती कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ अच्छा मिलेगा।
जी जी।
तो उसी हिसाब से उनको देख के मैंने चंदन का खेती स्टार्ट किया था 2013 में।
ओके, तो अभी आपका जो बगीचा है कितने ज़मीन में लगा हुआ है?
ये 10 एकड़ ज़मीन में चंदन लगे हुए हैं, उसके साथ मैंने ये गोवा प्लांटेशन किया हुआ है।
जी तो सर आपका जो टोटल अभी जो इसमें प्लांट है वो कितने प्लांट है और कितनी दूरी पर प्लांट लगे हुए हैं?
ये 15 बाई 10 के दूरी पे प्लांट लगे हुए हैं और 2050 जितने पौधे हैं अभी।
जी तो सर जब आपने इसके प्लांट अपने खेत में लगाए तो एक तो खेत की तैयारी किस तरीके से की और प्लांट कैसे अपने खेत में लगाए उसके बारे में बताइए।
हम लोगों ने पहले तो जो नेचुरल होता है सभी खेती बाड़ी वाले करते हैं, उसका प्लगिंग किया, प्लाविंग किया, पूरा समतल बनाया ज़मीन पूरा, उसको एकदम मिक्स करके फार्म तैयार किया। फिर खड्डा खोद खोद के पंद्रह फीट बाई दस फीट की दूरी पे हम लोगों ने बारिश के टाइम में इसमें प्लांटेशन किया था।
जी तो सर जब आपने प्लांट इसके लगा दिए खेत में तो उसके बाद आप इसमें कौन से फर्टिलाइज़र वगैरह देते हैं, खाद कौन सी देते हैं, उसके बारे में भी।
हम्म। हम लोग जनरली ऑर्गेनिक खाद देते हैं और उसको ज़्यादातर चंदन ऐसा जंगली पौधा है कि जिसको ज़्यादा खाद की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, उसको ज़रूरत पड़ती है होस्ट प्लांट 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 की।
जी। जी। जी।
तो हम लोगों ने उस हिसाब से इसको होस्ट प्लांट मैनेजमेंट किया। जैसे पॉट में जब था तो हम लोगों ने उसके साथ मेहंदी दिया हुआ था।
जी। जी।
मेहंदी ख़त्म हो जाने के बाद हम लोगों ने उसके बगल में एक तुअर जिसको बोलते हैं वो अरहर अरहर हम लोगों ने लगाया था।
जी।
उसके बाद हम लोगों ने ये आप देख सकते हैं कि गोवा लगाया है, तो गुआवा से उसका ये न्यूट्रिशन उसको मिलता है।
जी। जी।
उसके बाद हम मेरे को पता चला कि गुआवा जो है उतना सपोर्ट नहीं मिलेगा उससे, तो हम लोगों ने अभी रिसेंटली ये दो साल से सरू लगाया हुआ है, तो सरू की वजह से उसको अच्छा ग्रोथ मिल रहा है।
जी। ओके। जी तो सर जैसे आपने बताया कि काफ़ी सारे आपने अलग अलग होस्ट प्लांट लगाए हैं, तो इसमें हमें होस्ट प्लांट क्यों लगाने पड़ते हैं, इसके पीछे का जो रीज़न है वो हमारे किसान भाइयों को थोड़ा सा बताइए।
हाँ, होस्ट प्लांट माने चंदन ऐसा है, पेड़ है, अगर वो जंगल में होता है तो थर्टी इयर्स लग जाते हैं उसको आ, होने में, माने उसका हार्वेस्टिंग टाइम जो है वो थर्टी इयर्स ले लेता है।
ओके। जी, हार्वेस्टिंग तक के। ओके।
पर अगर हम साइंटिफिक तरीके से करें, साइंटिफिक तरीके से मेन जो है वो होस्ट मैनेजमेंट है और उसका खाद मैनेजमेंट है, और पानी का जो है, पानी कुछ टाइम के बाद उसको पानी नहीं देना है ताकि उसमें ऑयल डेवलप हो सके।
जी।
ये सब चीज़ें हम लोग अभी मैनेज कर रहे हैं।
जी।
और होस्ट प्लांट इसलिए लगाना पड़ता है और लगाना ज़रूरी है कि चंदन जो पौधा है वो सेमी पैरासाइट है। सेमी पैरासाइट मीन्स वो पूरा खाना खुद नहीं बनाता है। जैसे न्यूट्रिशन में कुछ है, नाइट्रोजन है और कुछ कुछ चीज़ें जो है वो दूसरे पौधे के रूट में जाके वहाँ से लेके वो अपना ग्रोथ करता है और इसको आ, इसकी वजह से होस्ट मैनेजमेंट करता है, करना पड़ता है। और दोनों प्ला रूट जैसे मिल जाते हैं तो उसको हिस्टोरिया बोलते हैं साइंटिफिक लैंग्वेज में।
जी।
तो हिस्टोरिया भी मैंने देखा हुआ है कि चंदन का जो भी रूट है, बाजू में लगा जो पौधा है उसके रूट में घुस जाता है और वहाँ से न्यूट्रिशन लेता है।
तो सर जैसे आपने काफ़ी सारे जो होस्ट प्लांट है उनके बारे में बताया, तो अभी तक का आपका जो एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से सबसे बेस्ट जो होस्ट प्लांट है चंदन के लिए वो कौन सा है?
अभी फिर भी मैं, मेरा तो स्टडी चालू ही है क्योंकि मेरा अभी छः साल का ये फार्म है।
ओके।
तो मैंने जैसे देखा है जो आ, नीम है, आ, नीम अच्छा होस्ट इसको आ, बोल सकते हैं।
जी। जी।
और जैसे साइंटिस्ट लोगों से मैंने कांटेक्ट करा था तो साइंटिस्टों का ऐसा मानना है कि सरू आ, सरू जो है वो सबसे अच्छा होस्ट आ, है, ऐसा उन्होंने प्रूव किया है और उनको लग रहा है।
जी। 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 तो सर ये जो सरू जैसे आपने बताया, तो इसे नॉर्मली अगर किसान भाई समझे तो ये किस तरीके का पौधा होता है, इसे क्या मतलब नॉर्मली कहाँ किसान भाई इसको देख सकते हैं वो भी आप थोड़ा सा।
सरू आप देख सकते हो बगीचे या गार्डन में वो डेकोरेशन के लिए कटिंग किया हुआ पौधा, जिसके पत्ते एकदम पतली पतली घास जैसे होते हैं, उसको आप ऐसे उसको रिकग्नाइज कर सकते हो और उसको सरू बोलते हैं।
ओके। ओके। जी। ओके। तो अब सर जैसे आपने अपना जो बगीचा लगाया, इसमें आपको ऐसी कौन सी प्रॉब्लम इसमें देखने को मिली है उसके बारे में भी आप थोड़ा सा बताइए।
हम्म। प्रॉब्लम की बात करें तो अभी तक तो कोई प्रॉब्लम माने जैसे आप पेस्टिसाइड्स माने ये इंसेक्ट इंसेक्ट वगैरह या कुछ डिजीज़ वगैरह तो ज़्यादातर देखने को नहीं मिल रहा है, पर उसमें मेन जो है ये होस्ट मैनेजमेंट और वाटर मैनेजमेंट है।
जी। ओके। अगर सर बात आई वाटर मैनेजमेंट की, तो आप इसमें पानी कितना देते हैं, आपकी मेथड क्या है और कितना पानी इस प्लांट को चाहिए होता है?
पानी शुरुआत के छः साल तक उसको गर्मी के टाइम में थोड़ा पानी चाहिए।
ओके।
उसके बाद आ, मेरे को जैसे नॉलेज है और साइंटिस्ट लोगों ने जैसे बोला है, सितंबर में अगर बारिश ख़त्म हो जाता है तो सितंबर से लेके जनवरी तक या दिसंबर तक उसको पानी नहीं देना है।
जी। ओके। ओके।
उसके बाद पानी देना है नेक्स्ट बारिश के टाइम तक। और सात से आठ साल के बाद इसको नेचुरली ही पानी मिलना चाहिए, उसके बाद उसको पानी नहीं देना,
हमें इसमें सिंचाई करने की ज़रूरत नहीं है।
सिंचाई करने की ज़रूरत नहीं।
ओके। अब तो सर जैसे आप हमें ये बताइए कि जैसे सही तरीके से हमने मैनेजमेंट किया, अगर हमारी क्रॉप अच्छी है, अगर क्लाइमेट सूट हो गया, तो हमारा जो प्रोडक्शन है वो हार्वेस्टिंग कितने टाइम बाद हमें मिलेगी?
हम्म। ये पंद्रह से सत्रह साल कम से कम मैं तो मानता हूँ। लोग बोलते हैं बारह साल के बाद ये पौधा बेचने के लायक हो जाता है।
जी।
साइंटिस्ट बोलते हैं अगर अच्छे से मैनेज किया तो आठ साल के बाद आ, उसमें से आ, अपने जैसे ब्रेक इवन पॉइंट, जैसे धंधे के लैंग्वेज में बोले तो ब्रेक इवन पॉइंट, जितना खर्चा किया है उससे मुनाफा आपका गिनती करे वो निकलेगा, ऐसा बोलते हैं।
जी। जी। ओके।
पर मैं सेपरेटली माने एक क्लियर कट मान रहा हूँ कि पंद्रह से सत्रह साल अगर हम लोगों ने इसका देखभाल किया तो आ, इसमें से अच्छा पैसा माने आ, अच्छा जो क्रॉप है, हार्टवुड है, वो अपने को मिल सकता है।
जी। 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 अच्छा, अगर हमें अच्छा प्रोडक्शन चाहिए, अगर अच्छा पैसा कमाना है तो लगभग चौदह से पंद्रह साल हमें इसमें से लगेंगे।
राह, हाँ, राह देखनी पड़ेगी।
ओके। तो सर जब चौदह से पंद्रह साल का अपना जो प्लांट होगा तो प्लांट की लगभग हमें एक प्लांट से कितना प्रोडक्शन हमें मिल जाएगा, उसके बारे में?
हम्म। साइंटिस्ट के या साइंटिफिक डेटा के हिसाब से मैं बताऊं तो साइंटिस्ट का ऐसा मानना है कि ये एक पौधा पंद्रह से लेके पच्चीस केजी तक प्रोडक्शन देता है।
ओके।
और पंद्रह से पच्चीस केजी में एवरेज अपने गिने तो बीस हो हो जाता है बीस, पर वो तो क्लाइमेट और अपना पौधा जैसा होता है उस हिसाब से अपने एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
जी। जी, यानी एक तो क्लाइमेट हो गया, उसके बाद अपना मैनेजमेंट किस तरीके का है उनके ऊपर डिपेंड करेगा।
हाँ हाँ हाँ।
लेकिन ये आपने जो बताया सिर्फ एक एवरेज है कि इतना एवरेज हम ले सकते हैं।
हम्म। हम्म
अब बात आती है कि अगर फार्मर इसकी फार्मिंग करते हैं तो वो कितना उसे मतलब रेट इसे कितनी मिलेगी मार्केट में एवरेज?
हम्म। रेट में जैसे आपको मैं बता, ऑनलाइन पे जो डेटा है उसके हिसाब से वो लोग क्या बोल रहे हैं कि आपको बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार, बाईस हज़ार तक मिलता है।
ओके।
और जैसे अपने मैसूर सैंडल सोप का अगर रिटेल देखे तो छब्बीस हज़ार पाँच सौ आज की प्राइस है पर केजी।
जी। पर केजी में। ओके।
पर मैं मैं वो भी देखा हूँ कि मार्केट में दो हज़ार रुपये से लेके प्राइस मिलती है।
जी। जी।
और गवर्नमेंट की साइट ई चरक करके है, उसके ऊपर अगर उसके डेटा की बात करें तो सात हज़ार दो सौ वो उनका आज का रेट है वहाँ पे,
ओके। यानी कि उनकी वेबसाइट का जो रेट है वो सात हज़ार के आसपास है।
सात हज़ार दो सौ के आसपास।
दो सौ। ओके।
तो अपने एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि सात हज़ार से लेके दस हज़ार रुपया अगर मिलता है और पंद्रह के जी भी प्रोडक्शन आता है तो दस हज़ार अगर हिसाब से गिने तो डेढ़ लाख होता है।
जी। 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 जी।
और सात हज़ार के हिसाब से गिनेंगे तो पंद्रह छंग नेवू तो लाख, एक लाख रुपए के आसपास कुछ हाँ पर प्लांट इतना मिल सकता है।
हम्म। एक लाख मतलब पर प्लांट हमें इतना मिल सकता है। ओके। अब सर बात आती है कि हमने रेट भी बता दी कि ये रेट हमें मार्केट में मिलती है, फिर आपने ये भी बता दिया हमें इतना प्रोडक्शन मिलेगा।
हम्म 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 हम्म।
अब बात मेन आ जाती है कि हम इसे बेचेंगे कहाँ? भाई हमने खेती कर ली, किसान इस वीडियो को देख रहा है कि हमने खेती भी कर ली, पंद्रह साल का अपना पौधा भी हो गया, फिर इसे इसे बेचने कहाँ जाएंगे किसान?
बेचने में ऐसा है कि ये जो पौधा है वो आप फॉरेस्ट में अगर बोल दोगे कि हमारे पास इतना पौधा है तो वो लोग ऑक्शन करके भी देते हैं, वो लोग बुलाएंगे, जैसे क्वांटिटी हुआ तो वो लोग ऑक्शन में व्यापारियों को बुलाएंगे।
जी। ओके। जी। हम्म।
और ये अभी तो 2003 के बाद ओपन मार्केट में भी आपको जहाँ पे भी अच्छा लगे आप सेल कर सकते हो।
ओके, ओपन इसका जो अब मार्केट है वो ओपन हो चुका है, कहीं पे भी किसान इसकी सेलिंग कर सकता है।
हाँ, कहीं पे भी किसान, हाँ उसका सात बारह में जो बोलते हैं, सात बारह को आप क्या बोलते हो मेरे को पता नहीं, हमारे वहाँ पे गुजराती में सात बारह बोलते हैं, उसमें एक एंट्री होना चाहिए।
अच्छा। जी।
उसके बाद फॉरेस्ट से एक उसका ये लगता है, ट्रांजिट पास बोलते हैं उसको, और उसके बाद आप कहीं पे भी बेच सकते हो।
जी। हम्म, बेच सकते हैं।
कटिंग परमिशन लेना पड़ता है, कटिंग परमिशन, और उसके लिए वो लोग रॉयल्टी कुछ चार्ज करते हैं,
जी, कट जी। यानी कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से हमें इसकी कटिंग के लिए परमिशन लेनी होगी, उसके बाद हम इसे लोकल मार्केट में जहाँ इसका मार्केट हो वहाँ पे बेच सकते हैं।
परमिशन लेना पड़ता कहीं, हाँ जी, कहीं पे भी बेच सकते हो।
ओके, तो सर आपने काफ़ी अच्छी जानकारी दी safed chandan ki kheti के बारे में, और आपने जो टाइम दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत thank you.
Thank you, thank you.
तो किसान भाइयों, आपने देखा कि किस तरीके से आप जो सफ़ेद चंदन है उसकी फार्मिंग कर सकते हैं, इसमें कौन सी समस्या आती है और कैसे आप इसकी फार्मिंग करेंगे, ये सारी डिटेल आज के इस वीडियो में हमने आपको दी। उम्मीद है कि आपको हमारा आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को like करें, साथ ही दूसरे किसान भाई तक इस वीडियो को शेयर जरूर करें। मिलूंगा इसी प्रकार की एक और इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।